नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news. मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। बिहार में विधानसभा चुनाव की घोषणा बहुत जल्द होने वाली है, लेकिन इस चुनावी मैदान में उतरने से पहले ही महागठबंधन और राजद को लगातार झटके लग रहे हैं। पहले राजद के कई सिटिंग विधायक पार्टी छोड़ जदयू में शामिल हो गए। उसके बाद इस बार चुनाव में दलितों की राजनीति की भौकाल बनाने की कोशिश कर रही राजद को उस समय एक और झटका लगा जब पूर्व मुख्यमंत्री और बिहार की राजनीति में बड़ा दलित चेहरा जीतन राम मांझी ने महागठबंधन छोड़ने की घोषणा कर दी। लेकिन राजद का साथ छोड़ने का सिलसिला अभी थमने का नाम नहीं ले रहा है। जी हां, महागठबंधन और राजद को चुनावी मैदान में उतरने से पहले एक और झटका लगने वाला है। बड़ी खबर अभी निकल कर आ रही है कि पूर्व सांसद और पिछले साल 2019 लोकसभा चुनाव में मधेपुरा लोकसभा सीट से राजद के टिकट पर चुनाव लड़ने वाले शरद यादव की जदयू में घर वापसी हो सकती है। जी हां, शरद यादव फिर से जदयू में आपको दिखाई दे सकते हैं। आपको बता दें कि 2017 में जब नीतीश कुमार ने महागठबंधन का साथ छोड़ फिर से बीजेपी का दामन थाम बिहार में सरकार बनाई थी, तो उसका सबसे ज्यादा विरोध उस समय जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद रहे शरद यादव ने ही किया था। उस समय 31 जुलाई को उन्होंने संसद भवन के बाहर नीतीश कुमार को निशाने पर लेते हुए और जदयू के दोबारा बीजेपी के साथ मिलने पर कहा था कि जो परिस्थिति है वो अप्रिय है, देश की और बिहार की 11 करोड़ जनता के लिए यह ठीक नहीं है। बिहार में जो फैसला हुआ है मैं उससे सहमत नहीं हूं। बिहार के 11 करोड़ लोगों ने यह जनादेश दिया था, जो हुआ वो दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन लगता है कि नीतीश कुमार की सरकार का 2015 से 2020 तक कार्यकाल खत्म होने के साथ ही शरद यादव के इस बयान का महत्व भी अब खत्म हो गया है। कुछ दिन पहले शरद यादव की तबीयत बिगड़ने के बाद उनको इलाज के लिए दिल्ली के अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जानकारी के मुताबिक जदयू के कई वरिष्ठ नेताओं ने हालचाल जानने के बहाने शरद यादव से बात की और एक बार फिर जदयू में शामिल करने को लेकर बात आगे बढ़ाई है। मिल रही खबर के अनुसार शरद यादव और नीतीश कुमार के बीच पिछले कुछ दिनों से लगातार फोन पर बातें हो रही हैं। बिहार की राजनीति में यादवों का एक बड़ा वोट बैंक है, शायद इसीलिए नीतीश कुमार भी चाहते हैं कि शरद यादव एक बार फिर जदयू से जुड़े ताकि लालू के परंपरागत वोट बैंक में सेंधमारी की जा सके। शरद यादव का जन्म भले ही मध्य प्रदेश में हुआ हो, लेकिन बिहार की राजनीति के वे बहुत पुराने खिलाड़ी हैं। शरद यादव बिहार के मधेपुरा लोकसभा क्षेत्र से चार बार जीत कर संसद पहुंचे थे। हालांकि 2014 में शरद यादव को राजद के टिकट पर लड़े पप्पू यादव से लगभग छप्पन हजार वोटों से हार का सामना करना पड़ा था। वहीं पिछले साल 2019 लोकसभा चुनाव में शरद यादव ने राजद के टिकट पर चुनाव लड़ा और उन्हें जदयू के दिनेश चंद्र यादव ने तीन लाख वोटों से हराया था। माना जाता है कि इसी हार की वजह से राजद ने उन्हें अहमियत देना कम कर दिया। बिहार में विधानसभा का चुनाव नजदीक है, लेकिन शरद यादव की पूछ न राजद में है और न ही महागठबंधन के किसी अन्य घटक दल ही उन्हें कोई महत्व दे रहा है। शरद यादव अब महागठबंधन में खुद को उपेक्षित महसूस कर रहे हैं। जदयू ने भी मौके की नजाकत को देख अपने पुराने राष्ट्रीय अध्यक्ष को, जिसका जदयू को बनाने में अहम योगदान रहा है, उसे फिर से पार्टी में लाने की कवायद तेज कर दी है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार जल्द ही शरद यादव जदयू में शामिल हो सकते हैं। शरद यादव के जदयू में शामिल होने से भले ही राजद को कुछ ज्यादा नुकसान ना हो, लेकिन जदयू को अपना पुराना साथी और सलाहकार मिलने से विधानसभा चुनाव में फायदा जरूर होगा, यह तय है। बिहार की राजनीति की पिच पर आगे क्या कुछ होता है और बिहार में कौन नेता कब किस करवट लेता है, इसे जानने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।